चीन की एक धमकी से Bitcoin और दूसरी cryptocurrencies की कीमत में गिरावट आई है। दुनिया की सबसे बड़ी और लोकप्रिय cryptocurrency Bitcoin की कीमत तो फरवरी के बाद से न्यूनतम स्तर पर पहुंच गई। चीन के पीपल्स बैंक ऑफ चाइना ने फिर जोर देकर कहा है कि डिजिटल टोकन्स को पेमेंट में इस्तेमाल नहीं किया जा सकता है। न्यूयॉर्क में Bitcoin की कीमत 51 फीसदी की गिरावट के साथ 42,547 डॉलर पर आ गई। Bitcoin में Tesla की होल्डिंग्स के बारे में Elon Musk के ये भी हाँ कभी ना वाले ट्वीट से पिछले एक हफ्ते में इस cryptocurrency की कीमत काफी गिरी है। अब चीन के सरकारी बैंक के बयान ने रही सही कसर पूरी कर दी। Bitcoin की कीमत अब फरवरी की शुरुआत के बाद से सबसे निचले स्तर पर है। ईथर की कीमत में भी सेवन फीसदी से अधिक गिरावट आई है, जबकि पिछले हफ्ते तहलका मचाने वाली इंटरनेट कंप्यूटर की कीमत भी गिरी है। Cryptocurrency Dogecoin की कीमत में भी कमी आई है। चीन के सरकारी बैंक के आधिकारिक वीचैट अकाउंट पर जारी नोटिस में कहा गया है कि वर्चुअल करेंसीज को मार्केट में यूज नहीं किया जाना चाहिए क्योंकि वे रियल करेंसीज नहीं हैं।